साथियों नमस्कार, कैसे हो आप सभी। संपूर्ण पर्यावरण अध्ययन के भाग तीन में आपका हार्दिक स्वागत है। पूरी पर्यावरण अध्ययन अपन कर रहे हैं, मेन मेन बिंदु उनमें से पढ़ रहे हैं। साथियों इसकी गत दो क्लासें अपन ने कर ली है, ये तीसरी क्लास है, ध्यान से समझिएगा। शुरू करते हैं संपूर्ण पर्यावरण अध्ययन भाग तीन। साथियों पंचायत, पंचायत शब्द, अब बात आती है पंचायत शब्द की। पंचायत शब्द स्थानीय क्षेत्र के लोगों द्वारा चयनित पांच व्यक्तियों के समूह, पांच व्यक्तियों के समूह व प्रणालियों को कहा जाता है, जिसके द्वारा जितनी भी वहाँ की जनता है, असंख्य जनता है, उसको शासित किया जाता है। देखो ऋग्वेद में भी सभा व समिति नामक दो संस्थाओं का उल्लेख है जो राजा पर नियंत्रण रखती थी। ग्राम सबसे उस समय छोटी इकाई होती थी, प्रबंध ग्रामीण नामक ग्राम अधिकारी करता था। चोल शासन के दौरान भी गांव में साथियों नाडु परिषदें कार्यरत थी। भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक आप सभी को पता है। स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। राजस्थान में तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है। तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है राजस्थान में। पहला स्तर है उसका जिला स्तर, जिला स्तर, जिला स्तर, जिला स्तर में जिला परिषद, खंड स्तर में पंचायत समिति और ग्राम स्तर में ग्राम पंचायत, ग्राम स्तर में ग्राम पंचायत। जिला स्तर में क्या भाई, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था तीन स्तर पर काम करती है। जिला स्तर पर जिला परिषद, खंड स्तर पर पंचायत समिति व ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत। राजस्थान राज्य का, राजस्थान पहला राज्य है जो सर्वप्रथम जिसमें पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई। साथियों सरपंच बनने की जो उम्र है वो आप सभी को पता है 21 वर्ष है। सरपंच बनने की जो उम्र है वो 21 वर्ष की आयु की होती है। राजस्थान में सबसे पहले पंचायत राज व्यवस्था 2 अक्टूबर, कब? 2 अक्टूबर 1959, 2 अक्टूबर 1959 में नागौर से बुगतरी मानासर से शुरू हुई। 27 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे। देखो साथियों सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे। इक्कीस वर्ष आयु तो होनी चाहिए। साथ में सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के पश्चात किसी भी व्यक्ति के तीसरी संतान पैदा होने पर वो चुनाव नहीं लड़ सकता है सरपंच का। देखो, अगर किसी व्यक्ति के तीन संतानें हैं, उनमें से मान लीजिए दो संतान या एक संतान 21 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे से पहले की है तो वो चुनाव लड़ सकता है, लेकिन 21 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे से दो से अधिक संतानें नहीं होनी चाहिए। साथियों, समझ में आया? देखो, तीन स्तर पे काम करती हैं, जिला स्तर, खंड स्तर, ग्राम स्तर। दो अक्टूबर 1959 में नागौर के बुगतरी मानसर से शुरू हुई पंचायती राज व्यवस्था। राजस्थान सबसे पहला राज्य है जिसमें पंचायती राज व्यवस्था शुरू हुई 21 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद किसी भी व्यक्ति की तीसरी संतान पैदा होने पर वह चुनाव नहीं लड़ पाएगा। अब देखो, जो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है, राष्ट्रीय चिन्ह है उसको सम्राट अशोक महान के सारनाथ वाराणसी स्तंभ से लिया गया। भारत सरकार ने इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया। 26 जनवरी 1950 में अपनाया। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। अब देखिए साथियों, तिरंगा के बारे में बात करते हैं। वो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। सबसे ऊपर केसरिया रंग होता है। केसरिया रंग जो शौर्य का प्रतीक है। फिर सफेद रंग होता है, वो सत्य का प्रतीक है। फिर हरा रंग होता है, हरा रंग, हरा रंग समृद्धि का प्रतीक है। किसका प्रतीक है? समृद्धि का। साथियों, बीच में सफेद पट्टी होती है, उस पर एक चक्र होता है, उसमें चौबीस तिलियां होती हैं। सत्य की प्रकृति के मार्ग होता है वो, सत्य की तरफ प्रगति करें इसका मार्ग होता है। जो बीच में सफेद पट्टी होती है उसमें चक्र होता है, उसमें चौबीस तिलियां होती है। जो तिरंगा है इसको संविधान सभा ने 22 जुलाई 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया। राष्ट्रीय ध्वज की जो लंबाई चौड़ाई होती है वो तीन रेशो दो होती है। समझ में आया? आगे चलते हैं। राष्ट्रीय जो गान है जनगण मन, जनगण मन आप सभी को पता है किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर ने, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा।
नाथ टैगोर ने सर्वप्रथम गीतांजलि में की थी। इसकी मूल भाषा थी जो बांग्ला थी। हिंदी संस्करण भारतीय संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया। कब किया गया? 24 जनवरी 1950 को। ठीक है। जनगणमन सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को पंडित विशन नारायण धर की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। राष्ट्रगान में कुल बारह पंक्तियां हैं। इसकी गाने की अवधि बावन सेकंड है। गाने की अवधि कितनी है? बावन सेकंड। संक्षिप्त में गाने की अवधि है बीस सेकंड। संक्षिप्त यानी संक्षिप्त रूप से गाने की कितनी है? बीस सेकंड। अब देखो, जनगणमन की रचना तो रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी, लेकिन राष्ट्रीय गीत की रचना, राष्ट्रीय गीत राष्ट्रीय गीत की रचना की थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने। बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी साथियों। अपने उपन्यास, उनका उपन्यास था आनंद मठ, उसमें इसकी मूल भाषा क्या है? संस्कृत है। इसका उर्दू अनुवाद आरिफ मोहम्मद खान ने किया। किसने किया उर्दू में अनुवाद? आरिफ मोहम्मद खान ने। जो राष्ट्रीय गीत है उसको संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को अपनाया, 24 जनवरी 1950 को, और 24 जनवरी 1950 को ही जनगण मन को अपनाया गया। राष्ट्रीय पंचांग शक संवत अठहत्तर ईस्वी है से शुरू हुआ। जो राष्ट्रीय पंचांग है वो शक संवत अठहत्तर ईस्वी से शुरू हुआ। प्रथम महीना उसका चैत्र है, अंतिम महीना फागुन है। प्रथम महीना चैत्र, अंतिम महीना फागुन। जो राष्ट्रीय पशु है वो बाघ है। इसको साइंटिफिक भाषा में पेंथरा टाइग्रिस लिनियास कहा जाता है। पेंथरा टाइगर लिनियास कहा जाता है इसको। पेंथरा टाइगर, पेंथरा टाइग्रिस लिनियास। उन्नीस सौ तिहत्तर में आपको सभी को पता है, उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ परियोजना शुरू हुई। उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ परियोजना का शुभारंभ किया गया। बाघ परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ। बाघ परियोजना कब शुभारंभ हुआ? उन्नीस सौ तिहत्तर में। साथियों, राष्ट्रीय पक्षी आप सभी को पता है मोर है, मोर। इसको प्राणी विज्ञान में पाउ क्रिस्टेटस के नाम से जाना जाता है।
पावो क्रिस्टेटस। मोर को भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत पूर्ण संरक्षण प्रदान किया गया। अब राष्ट्रीय पुष्प आप सबको पता है कमल है। राष्ट्रीय पुष्प कमल है। इसको वनस्पति विज्ञान में नेलम्बो न्यूसीफेरा नाम से जाना जाता है। क्या? नेलम्बो न्यूसीफेरा। वनस्पति विज्ञान में इसका नाम नेलम्बो न्यूसीफेरा है। राष्ट्रीय मुद्रा रुपया है, इसका चिन्ह ये है। भारत सरकार ने पंद्रह जुलाई, भारत सरकार ने पंद्रह जुलाई 2010 को इसे अपनाया। उदय कुमार ने इसको बनाया। उदय कुमार जी ने इस चिन्ह को बनाया साथियों। इसको भारत सरकार ने 15 जुलाई 2010 को अपनाया। राष्ट्रीय फल आम है, आप सभी को पता है। इसका वैज्ञानिक नाम है मेंजीफेरा इंडिका। मेनेजीफेरा इंडिका इसका वैज्ञानिक नाम है। आम को फलों का राजा भी कहा जाता है, आप सभी को पता है। राष्ट्रीय विरासत पशु, राष्ट्रीय विरासत पशु की श्रेणी में हाथी को 22 अक्टूबर 2010 को लिया गया। हाथी को 22 अक्टूबर 2010 को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया गया साथियों। शिक्षक दिवस, शिक्षक दिवस 5 सितंबर को मनाया जाता है। 5 सितंबर। गांधी जयंती 2 अक्टूबर को। महात्मा गांधी 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में पैदा हुए साथियों। गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 को और 14 नवंबर को बाल दिवस। बाल दिवस कब? 14 नवंबर। 14 नवंबर को बाल दिवस। प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिवस के रूप में इसे मनाया जाता है साथियों। अब राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात सर्वाधिक लंबा राजमार्ग है। सात सर्वाधिक लंबा राजमार्ग है, दो हज़ार छह सौ उनचालीस किलोमीटर है ये, दो हज़ार छह सौ उनचालीस किलोमीटर है। राजमार्ग संख्या पंद्रह राजस्थान के अधिकतर हिस्सों को जोड़ता है। अब जो सूचना के प्रमुख साधन है उसमें रेडियो आता है। सूचना के प्रमुख साधन में रेडियो आता है, टेलीफोन आता है, टेलीफोन, फैक्स आता है, टेलीविजन, टेलीविज़न, ये सूचना के साधन है साथियों, सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाते हैं। और email, radio, telephone, fax, television और ईमेल। रेडियो में भारत में रेडियो प्रसारण का शुरुआत उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई। उन्नीस सौ सैंतीस में इसे ऑल इंडिया रेडियो नाम दिया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में आकाशवाणी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। टेलीफोन, इसका आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने आविष्कार किया। साथियों, जो फैक्स प्रणाली है इसका आविष्कार स्कॉटलैंड में अलेक्जेंडर बेल ने किया। टेलीविज़न 26 नवंबर 1920 जॉन लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न का सफल प्रदर्शन ब्रिटेन में किया। भारत में 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को दिल्ली में टेलीविज़न सेवा आरंभ हुई साथियों। और ई-मित्र, ई-मित्र जो है वो पीपीपी गवर्नेंस सुविधा पे चलता है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, यह ई गवर्नेंस सुविधा है, इस पे चलता है ई-मित्र साथियों। आगे चलते हैं। हमारे देश में सड़क पर व्यक्ति को वाहन हमेशा कहाँ बाईं तरफ चलाना चाहिए? सड़क पार करते समय नियम का पालन करना चाहिए। पैदल यात्री को हमेशा जेब्रा क्रॉसिंग, जेब्रा क्रॉसिंग का उपयोग करना चाहिए, जो कि सफ़ेद पट्टी होती है ना, उसे जेब्रा क्रॉसिंग बोलते हैं। बाईं तरफ चलना चाहिए, जेब्रा क्रॉसिंग का प्रयोग करना चाहिए। और 16 वर्ष की आयु होने पर बिना गियर वाली गाड़ी के चालान के लिए अस्थायी लाइसेंस बनता है। 18 वर्ष की आयु पे पूर्ण होने पर गियर वाली गाड़ी के लिए चालान के लिए लाइसेंस बनता है। अब देखो अति महत्वपूर्ण टेलीफोन नंबर, अगर पुलिस का नंबर है तो 100 होता है, पुलिस को कॉल करना है। फायर ब्रिगेड को फ़ोन करना है, अग्निशमन को फ़ोन करना है, फायर ब्रिगेड को 101, एम्बुलेंस को, एम्बुलेंस को 102, आपातकालीन सेवा के लिए 108, जननी सुरक्षा सेवाएं 104, जननी सुरक्षा सेवाएं 104। ये महत्वपूर्ण मोबाइल नंबर है। पुलिस 100, एम्बुलेंस 102, अग्निशमन 101, आपातकालीन सेवाएं 108, जननी सुरक्षा सेवाएं 104। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा साथियों आज का अपना ये टॉपिक। इसी प्रकार से पूरी पर्यावरण अध्ययन पढ़ेंगे। पहले एक बार पर्यावरण अध्ययन के टॉपिक करेंगे, फिर पर्यावरण अध्ययन में जो राजस्थान जीके के टॉपिक है उसे करेंगे, उसके बाद में जो पर्यावरण अध्ययन में साइंस से रिलेटिव टॉपिक है उनको करेंगे। जो मेन मेन बिंदु हैं वो सभी बातें लेकर चलेंगे अपन। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।